नमस्कार दोस्तों आज आम देखेंगे अगर आप RD close करते हैं प्रमिचर विड्रोल करते हैं या मेचर होने के बाद पैसा उठाते हैं तो यह जो पैसा कहां जाता है आपको पैसा कहां से मिलेगा जब भी आप कोई भी RD create करते हैं ओनलाइन हो या आप बैंक पर जाकर कोई भी RD create करते हैं तो यहां पर कई options available होता है उस पैंक के तरफ से फरक्सामल RD close होने की बाद मेचर होने की बाद reinvest होना चाहिए या savings account को आना चाहिए या एक नए FD create होकर RD का पैसा FD बन जाता है इस तरह का कई options होता है अब यहां पर अब देख सकते हैं एक वीडियो का corresponding मेरे जो पैसा RD पर है उसका interest के साथ savings account पर credit हो जाता है और जो पैसा मगर यहां पर इन लोगों को पैसा savings account पर credit नहीं हुआ है यहां पर आता है जो instructions आपने दिया है RD create करते समय वही follow किया जाता है अब यहां पर क्या-क्या instructions हो सकता है हर एक बैंक का RD create करते समय different instructions होता है फरक्सा इस तरह के instructions आप दे सकते हैं यह दूसरा instruction इस तरह से हो सकता है RD close होने के बाद एक उसी तरह का RD create किया जाए ताकि आप उतना ही टेनोर के लिए आप एक नया RD create कर सकते हैं automatically create हो जाता है यह तीसरा हो सकता है आपका बैंक का ही instruction होगा RD close होने के बाद जो पैसा इंडरेस के साथ आया है वो जो पैसा savings account को credit हो जाएगा इंडरेस के साथ क्या instruction आपने RD create करते समय दिया था उसी पर depend करता है यहां पर सबसे बढ़िया option यही होगा आपके लिए अगर आपका पैसा अभी तक RD close करने के बाद नहीं आया है savings account पर तो आप अपने bank को contact करें और branch पर contact करके पूछे यह जो पैसा कहां गया है आपका ज इस तरह का कोई फी instruction आपने open करते समय आठी open करते समय दिया है तो उसी को ही follow किया जाता है अगर bank को contact करने के बाद भी आपका प्रस्चन अभी भी है जरूर कमन सुष में लिखिए उसका उतर में दूँगा इस विरमतिना ही वीडियो चुर रहागा तो लाइक करें शेयर क अधरे अंडूसम चैनल थैंक जेहिंद वन्दे मातरम